और अब बात Priyanka Gandhi की। पॉलिटिक्स हो, जंग हो, प्रतिद्वंदी कैंप के बारे में अफवाह फैलाना भी कई बार बेहद मारक हथियार माना जाता है और इसीलिए मेन मकसद प्रतिद्वंदी के खेमे का मनोबल तोड़ना होता है। ऐसे ही घातक हथियार का इस्तेमाल Bjp इन दिनों Congress और राहुल गांधी के खिलाफ कर रही है और बहाना बनाया गया है Priyanka Gandhi को। Bjp की तरफ से अफवाह उड़ाई गई है कि Priyanka Gandhi को Congress में साइडलाइन किया जा रहा है। Bjp के IT cell के हेड हैं Amit Malviya और उन्होंने सोशल नेटवर्किंग साइट एक्स पर एक शगुफा छेड़ा है, वो भी उस दिन जब राहुल गांधी ने Manipur से अपनी Bharat Jodo Nyay Yatra की शुरुआत की। Congress के तमाम दिग्गज और प्रमुख चेहरे राहुल गांधी की यात्रा के दिन दिखाई दिए, लेकिन Priyanka Gandhi वहां नजर नहीं आई। बल्कि अगर ऐसा कहें कि Priyanka Gandhi पार्टी के बाकी नेताओं की तरह दिल्ली से Manipur नहीं पहुंची। इसे Bjp भाई बहन यानी राहुल गांधी और Priyanka Gandhi के बीच खटपट के रूप में देख रही है, अनबन के तौर पर पेश कर रही है। इसका एग्जाम्पल है Amit Malviya का ये ट्वीट जो उन्होंने राहुल की यात्रा में प्रियंका की अनुपस्थिति को लेकर किया था और भाई बहन के बीच कलह का एक सूत्र के रूप में पोस्ट किया। आप कह सकते हैं कि आखिर अचानक Bjp नेताओं को Priyanka Gandhi की इतनी फिक्र क्यों सताने लगी है? अचानक Priyanka Gandhi के प्रति उनके मन में यह सद्भावना क्यों उमड़ पड़ी है? Congress के अपने कार्यक्रम में उनका कौन नेता जाता है कौन नहीं जाता, इससे भला Bjp को क्या लेना देना? उसी तरह Bjp की बैठकों और रैलियों में उनके कौन नेता शामिल है या नहीं है, इससे भला Congress को क्या लेना देना हो सकता है। लेकिन Bjp की IT cell के हेड Amit Malviya दूसरों के घर में ताक झांक करके वहां पर झगड़ा करवाने की फिराक में रहते हैं और इससे पहले भी उनके ऐसे कई ट्वीट्स सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर दिखाई दिए हैं। हालांकि Amit Malviya की इस पोस्ट पर किसी बड़े नेता ने कोई प्रतिक्रिया तो नहीं दी Congress के, लेकिन Bjp नेता की पोस्ट को हवा किसने दी? प्रमोद कृष्णम ने। प्रमोद कृष्णम Congress के टिकट पर चुनाव यूपी में लड़ चुके हैं। Congress में रहते हुए भी आश्चर्य आश्चर्यजनक रूप से वो अक्सर Bjp की लाइन लेंथ को सपोर्ट करते हुए बयान देते हैं। अभी राम मंदिर को लेकर अगर सोनिया गांधी ने रिजेक्ट किया वहां जाना इन्विटेशन, तो उन्होंने इस पर भी कहा कि ये बहुत गलत स्टेप है।
मंदिर तो राम का है ना, अयोध्या तो राम की है और राम भारत के हैं। राम तो भारत की आत्मा है, राम के बिना भारत की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। तो मुझे लगता है कि राम मंदिर के इस कार्यक्रम को अस्वीकार करना उचित नहीं था। इस पर एक बार फिर पुनर्विचार करना चाहिए।
ये जरूर है कि Priyanka Gandhi को Congress के यूपी प्रभार से मुक्त किए जाने के फैसले से Congress के ही लोगों, लोग चौंके थे, बाहर के लोग भी। प्रियंका क्योंकि महासचिव होने के साथ साथ यूपी की प्रभारी थी, चुनाव में तो उनके पास पूर्वी यूपी का प्रभार भी था, लेकिन गुजरे साल के दिसंबर महीने में Congress के एक लेटर ने सबको चौंकाया जब प्रियंका को जनरल सेक्रेटरी विदाउट पोर्टफोलियो कर दिया गया, यानी उनसे यूपी का इंचार्ज ले लिया गया और उनकी जगह अविनाश पांडे को यह जिम्मा सौंपा गया। तब भी Amit Malviya ही थे जिन्होंने प्रियंका को जिम्मेदारी से मुक्त करने वाले पॉलिटिकल डेवलपमेंट के बहाने Congress में झगड़ा डालने वाला ट्वीट किया था। हालांकि ये फैक्ट किसी से छिपा नहीं कि Priyanka Gandhi यूपी में Congress के हालात में कुछ बदलाव नहीं ला पाई। Priyanka Gandhi जनवरी 2019 में Congress की महासचिव बनी थी और उन्हें यूपी का प्रभार बनाया, यूपी का प्रभारी बनाया गया था, लेकिन पिछले लगभग पांच साल में यूपी में Congress की परफॉर्मेंस में कुछ तब्दीली नहीं दिखाई दी, बल्कि अपनी पारंपरिक सीट अमेठी भी Congress के हाथ से निकल गई और इस समय Congress के सबसे बड़े चेहरे राहुल गांधी को अपमानजनक हार का सामना करना पड़ा। लेकिन इस दावे पर यकीन करना मुश्किल है कि राहुल गांधी और उनकी बहन प्रियंका के बीच कोई अनबन जैसी सूरत हो सकती है। जैसे इन दोनों भाई बहन की बॉन्डिंग दिखती है उससे ऐसा बिल्कुल नहीं लगता और ऐसा भी संभव नहीं है कि गांधी परिवार के इर्द गिर्द घूम रही Congress में कोई पार्टी अध्यक्ष गांधी परिवार की सदस्यता को या उनकी मेंबर को प्रभारी पद से हटाने का फैसला ले ले। मुमकिन है कि खुद Priyanka Gandhi ने ऐसी इच्छा जताई हो, क्योंकि वो अपने खाते में लगातार हार, फेल्योर भला कौन सा नेता पसंद करेगा। लेकिन इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि पॉलिटिक्स का अपना रंग है। Bjp ऑपोजिशन Congress के होने के नाते ये सवाल उठाएगी, लेकिन ये Congress के ऊपर निर्भर करता है कि वो अपने मैसेजिंग वाले मोड में कौन से कदम उठाती है, चाहे वो Bharat Jodo Yatra, Bharat Jodo Nyay Yatra का अब जो फेज चल रहा है उससे हो, जहां पर एकता ज्यादा दिखाई देनी चाहिए बजाय की डिफरेंसेस के। तो इसी के साथ प्रश्नकाल में इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आज का एपिसोड आपको पसंद आया होगा। आप क्या सोचते हैं इन खबरों को लेकर, फीडबैक जरूर दें। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हैं, सुपर थैंक्स भी खरीद सकते हैं और अगर फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हो तो वहां भी जमकर अपने फैमिली ग्रुप्स और अपनी फेसबुक वॉल पर वीडियो को शेयर करिएगा। Thank you very much, बहुत धन्यवाद।